भारत और बांग्लादेश के संबंध ऐतिहासिक काल से ही मजबूत रहे हैं और इन्हीं संबंधों को और मजबूती प्रदान करने के लिए हाल ही में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और बांग्लादेश की प्रधानमंत्री Sheikh Hasina जी ने India Bangladesh friendship product pipeline project यानी मैत्री पाइपलाइन का उद्घाटन किया है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग इसी पाइपलाइन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातों को जानने का प्रयास करेंगे कि यह पाइपलाइन कुल कितनी लंबी होगी, इसमें कुल कितना बजट आएगा और इस पाइपलाइन के बनने से बांग्लादेश को क्या फ़ायदा होने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो ये पाइपलाइन होगी ये इंडिया में असम में एक प्लेस है नुमालीगढ़, तो यहाँ से शुरुआत होगी। इसके बाद ये सिलीगुड़ी में जाती है, बाद में सिलीगुड़ी से ही पार्वतीपुर जो कि बांग्लादेश में है यहाँ तक इस पाइपलाइन को लाया जाएगा। तो बेसिकली जो अभी उद्घाटन हुआ है ये इसी वाले रूट का हुआ है और इस पाइपलाइन के माध्यम से फिलहाल भारत बांग्लादेश को लगभग पंद्रह सालों तक डीजल को एक्सपोर्ट करेगा और बाद में इन दोनों देशों की सहमति के बाद इस टाइम लिमिट को और ज़्यादा भी बढ़ाया जा सकता है। अब हम कुछ और बातें जान लेते हैं इस पाइपलाइन से संबंधित। तो आप समझिए इसका कंस्ट्रक्शन 2018 में ही शुरू हो गया था और इससे लगभग आप समझिए वन मिलियन मैट्रिक टन डीजल का हर साल एक्सपोर्ट किया जाएगा और इसमें जो कुल लागत आएगी वो आई है 377 करोड़ और यह लगभग 131 किलोमीटर लंबी होगी और आप समझिए इसका ज़्यादातर हिस्सा बांग्लादेश में ही रहेगा। आप यहाँ पास देख सकते हैं जो ये वाला रूट है, तो बेसिकली यहाँ सिलीगुड़ी से लेके पार्वतीपुर तक आएगी। तो आप देखिए ज़्यादातर हिस्सा आप समझिए लगभग 125 किलोमीटर जो पाइपलाइन का हिस्सा है वो बांग्लादेश में ही ट्रैवल करेगा और जो पाँच से छः किलोमीटर है वही केवल ये पश्चिम बंगाल वाले एरिया में यहाँ पास ट्रैवल करेगी। तो आप समझ सकते हैं कि इस पाइपलाइन का जो ज़्यादा खर्चा आया है वो बेसिकली बांग्लादेश वाले रीजन में ही आया है और इंडिया ने जो ये पैसा खर्च किया है वो एक अनुदान यानी ग्रांट के रूप में ही दिया हुआ है। तो आप समझिए लगभग 285 करोड़ जो भी पैसा खर्च होगा वो अकेले बांग्लादेश में पाइपलाइन बनाने में खर्च हुआ है। अब हम बात कर लेते हैं कि इस पाइपलाइन के बनने से बांग्लादेश को क्या फ़ायदा होने वाला है। तो आप समझिए बांग्लादेश में अभी जितने भी पेट्रोल और डीजल की आपूर्ति होती है वो दुनिया के कई तेल उत्पादक देशों से लेते हैं और बाद में ये पूरा आता है चिटगोंग पोर्ट में और चिटगोंग पोर्ट से ही बाद में बांग्लादेश के बाकी रीजन्स में इसको भेजा जाता है। और जो ये नॉर्दर्न रीजन है यहाँ पे इंडिया में जो असम में नुमालीगढ़ है या फिर डिगबोई ऑयल रिफाइनरी है, वहीं से अभी तक रेल रूट के माध्यम से ही यहाँ पास डीजल आ पाता था, लेकिन आप समझिए इसकी लंबाई बहुत ज़्यादा है। रेल रूट की लंबाई थी 510 किलोमीटर और जो अभी नई maitri pipeline बनी है उसकी लंबाई है मात्र 130 किलोमीटर। तो आप समझिए डिस्टेंस में बहुत ज़्यादा कमी आ जाएगी, जिससे बहुत ज़्यादा खर्चा भी बच जाएगा और जो पॉल्यूशन इमिशन होता है व्हीकल्स में वो भी कम हो जाएगा।